हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMICWORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में Parmanu Series का अगला कॉमिक विशेषांक वोट फॉर परमाणु। संजय गुप्ता पेश करते हैं वोट फॉर परमाणु। अपराध संभव है क्योंकि महानगर दिल्ली के चप्पे चप्पे पर पुलिस तैनात नहीं की जा सकती। सूचना मिलने पर घटनास्थल पर पहुंचने में भी पुलिस कंट्रोल रूम की जिप्सियों को कम से कम पाँच मिनट तो लगेंगे ही, और निश्चित रूप से इतना समय किसी भी खूंखार अपराधी को अपना काम करके भाग निकलने के लिए काफ़ी है। बूम। गुंडों से सावधान, बस्ती खाली नहीं हुई तो कल जाने भी जाएंगे। बस्ती के लोगों को सूचित किया जाता है कि हर हालत में बस्ती को खाली कर दें। बस्ती को बुलडोजर चलाकर नेस्त नाबूद कर दिया जाएगा। बस्ती पर गोलियां बरसेंगी और आग लगाकर बर्बाद कर दिया जाएगा। झींगा। उस पोस्टर को देखती हर आग दहशत से फटी जा रही थी, सिवाय उस आग के जब गिद्ध की तरह अपराध को देख लेती है तो अपराधी के भाग निकलने के रास्तों पर बैरियर लग जाते हैं। खड़ाक! आह! वैन अनियंत्रित होकर खंभे से टकराई, पर जो घूसा उस गुंडे की नाक से टकराया वो नियंत्रित था। थम! उफ! चौथा वैन से निकलकर भागा, लेकिन परमाणु के हाथों से बचकर नहीं भाग सका। हाँ, छोड़ दे मुझे परमाणु, छोड़ दे, जाने दे मुझे। तू मुझसे दुश्मनी मोल मत ले, देख मेरी शक्ल देख। झींगा से तो पुलिस कमिश्नर तक की नानी मरती है, अब नहीं मरेगी। थम। हेलो इंस्पेक्टर विनय स्पीकिंग, मैं मजवानी बोल रहा हूँ इंस्पेक्टर। ओ नेताजी आप कहिए, मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ? दुल्ला नाम का मेरा आदमी तुम्हारे पास आ रहा है इंस्पेक्टर, वो तुम्हें जमानत के पेपर देगा, तुम उन्हें छोड़ देना जिन्हें लॉकअप में बंद किए हुए हो। लेकिन नेताजी वो हेलो, जमानत के बाद तुम किसी मुलजिम को लॉकअप में कैद करके नहीं रख सकते इंस्पेक्टर। ये तो बाजी है इंस्पेक्टर, उस वक्त परमाणु का दाव चल गया था, अब हमारा। ओ no no, shame shame shame. गोलियों का जो जवाब सज़ा में होना चाहिए था वो सिर्फ एक शब्द में सिमट गया, जमानत। खनाक। ये शब्द एक ऐसा पेपर वेट है जो चार्जशीट के हर पन्ने से भारी है। किसी गुनाह की चार्जशीट के दो हज़ार पन्ने भी बनेंगे तो जमानत नाम का ये पेपर वेट उन सब पर कुंडली मारकर बैठ जाएगा, जिनके हाथों को हथकड़ियों और जिस्मों को सलाखों की जिस्म को सलाखों की ज़रूरत हो उनके हाथों में जमानत के पर्चे थमाते हैं। बस मिल गया, मिल गया और गुंडागर्दी करने का लाइसेंस। करो गुंडागर्दी करो, खूब करो, डाका डालो, खूब दहशत फैलाओ। और इसकी वजह मजवानी जैसे हमारे वे नेता जो देश का भविष्य बनाते हैं, पर नहीं, ये भविष्य बनाते नहीं, ये भविष्य दांव पर लगाते हैं। अगर राजनीति का एक रूप ये है तो शेम शेम शेम। राजनीति अगर यही कानून है तो शेम शेम। हाँ, एक पुलिस वाला खुद कहता है शेम कानून शेम।
कानून की वर्दी शेम शेम, कानून वाले शेम शेम। क्योंकि ना तो कानून, क्योंकि ना तो कानून और फ़र्ज़ की धाराओं से बंधा इंस्पेक्टर विनय झींगा जैसे अपराधियों का कुछ बिगाड़ सकता है, और ना ही परमाणु, क्योंकि ये दोनों ही खूनी नहीं है, वरना झींगा ज़िंदा गिरफ्तार ही ना होता। मुर्दा मिलता वो पुलिस को। हाँ हाँ मुर्दा। लेकिन अपने फ़र्ज़ और कानून की रक्षा के लिए ही इस वर्दी से नफरत नहीं कर सकता मैं। एक झींगा के लिए पैदा हुई इस लाचारी पर मैं लाखों दूसरे शरीफ लोगों को कुर्बान नहीं कर सकता। मुझे सच्चाई से मुँह नहीं मोड़ना है। ये दुनिया एक समुद्र की तरह है, जहाँ बड़ी मछली छोटी को खा लेती है। शायद यही दस्तूर है। मुझे ऐसे रास्ते बनाने होंगे कि छोटी मछलियाँ बड़ी मछलियों से अपनी रक्षा तो कर ही सकें। ये क्या, पूरी बस्ती कहाँ गई? झींगा की जमानत के बारे में सुनते ही सारी बस्ती खाली हो गई साहब। उनमें से कोई कह रहा था कि मौत की शर्त पर कोई लड़ाई नहीं लड़ी जा सकती। बेवकूफ़ है जो ऐसा सोचते हैं। मौत के लिए ही लड़ना चाहिए। जीत गए तो कुछ और नहीं, ज़िंदगी ही हासिल होगी। उन्हें कहना ये चाहिए कि मौत से लड़ने का हौसला उनमें नहीं है। होता तो झींगा जैसे लोगों के हौसले इतने बुलंद कभी ना हो पाते। चेतावनी, यह भूमि पंचतारा होटल के लिए आरक्षित है, दिल्ली विकास निगम। इंस्पेक्टर विनय के जहन में भरा आक्रोश परमाणु के रूप में सड़क पर उतरा। अरे Parmanu Parmanu Parmanu. Parmanu का खौफ खाते हो। भड़ाक! और भट्टी पर कच्ची शराब का गैरकानूनी धंधा भी चलाते हो। टिशुम था या तो खौफ खाना बंद कर दो या ये धंधा। आ! शामत सिर पर थी, आज शिकार पर निकले बदमाश शिकारियों की। दे जल्दी। था ले जल्दी। आ! तू भी ले। था आओ! गंदी बीमारियाँ हो तुम सब, समाज की छाती के नासूर। ये लड़ाई परमाणु ने नहीं लड़ी, ये लड़ाई लड़ी है उसकी हिम्मत ने जो हम में पैदा नहीं हो पाई। एक डॉक्टर की तरह लड़ना है मुझे इन बीमारियों से। लड़ूँगा। शंकर, बुग्गन, रघु, भाग। गुनाह की आंधी में फंसा इंसान भाग नहीं सकता। था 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 रोको। आ, परमाणु परमाणु ने मारा। कमाल है। पहले जीप मंगाई, वो सड़क से गुंडे बटोरते बटोरते भर गई। फिर दूसरी जीप मंगाई, वो भी परमाणु द्वारा पीट पीट कर बेहोश कर दिए गए गुंडों से भर गई। फिर लॉरी मंगवाई, ये भी भर गई। और अभी तो आधी रात बीती है। हवलदार भीम सिंह, मेरे ख्याल में सीधे ट्रक मंगा लें। शायद आज परमाणु दिल्ली को अपराधियों गुंडों बदमाशों से खाली करने पर ही तुला है। हाँ साहब। परमाणु का यह आक्रोश कुछ अजीब व रहस्यमय रूप लेने वाला था।
अनायास ही चौंक पड़ा था परमाणु। अरे, फाइटर प्लेन बादलों की उस टुकड़ी के भीतर तो गया, पर दूसरी तरफ़ से बाहर क्यों नहीं निकला? उसकी आवाज़ यानी अचानक बंद क्यों हो गई? जबकि उसे तो एक सेकंड से भी पहले बादलों के दूसरी तरफ़ ज़्यादा दिख जा, दिखना चाहिए था। कमाल है, फाइटर प्लेन बादलों में कहाँ गायब हो गया? मुझे इन बादलों में घुसना होगा। यहाँ तो कुछ भी नहीं है, मैं तो आराम से दूसरी तरफ़ से निकल आया। पर वो फाइटर प्लेन क्यों नहीं निकला? एक बार फिर बादलों में जाता हूँ। कमाल है, फाइटर प्लेन गया तो गया कहाँ? ये एरिया दिल्ली गाजियाबाद सीमा का है, जहाँ वायुसेना का अड्डा है। मुझे एयरफोर्स अधिकारियों से इस रहस्य का पता लगाना होगा, क्योंकि अगर फाइटर उड़ा है तो उनकी नॉलेज में ज़रूर होगा। एयरफोर्स अधिकारी का जवाब परमाणु की खोपड़ी चकरा देने वाला था। कोई भी फाइटर बिना मेरी जानकारी के उड़ान नहीं भर सकता Parmanu, मिस्टर परमाणु। अभ्यास के लिए सुबह तो चार MiG twenty seven fighter plane उड़ाए गए थे, लेकिन जो समय तुम बता रहे हो उस समय कोई विमान नहीं उड़ा। तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है। सुबह छः बजे से पहले कोई विमान उड़ने भी नहीं वाला। गलतफहमी, वह गलतफहमी नहीं थी। माना कि झींगा वाली घटना ने इंस्पेक्टर विनय को टेंस कर दिया था, लेकिन इतना भी नहीं कि उस टेंशन में परमाणु गलतफहमियों का शिकार होने लगे। फिर फिर चौंका परमाणु और इस बार बेइंतहा चौंका। अरे ये क्या? एयरफोर्स अधिकारी मिस्टर गौतम तो कह रहे थे कि सुबह छः बजे से पहले कोई फाइटर नहीं उड़ेगा, पर यह मिग कहाँ से आ गया? और ये भी बादलों के झुंड से बाहर नहीं निकला। क्या गड़बड़ है? कुछ गड़बड़ तो ज़रूर है, क्योंकि ये गलत फहमी नहीं है। ये ये आवाज़ें कैसी? क्या कोई पक्षी बादलों में उड़ान भर रहा है? नहीं, ये पक्षी नहीं हो सकता। पक्षी बादलों में उड़ान नहीं भर भरते हैं, और पक्षी के पंखों के उड़ने की आवाज़ें ऐसी नहीं होती। ये आवाज़ें तो ऐसी है जैसे किसी चीज़ को घुमाया जा रहा हो। और ये ये क्या? ओ गॉड, ये तो कोई चरखा घूम रहा है। बादलों में चरखा कहाँ से आया? इसे कौन घुमा रहा है? सब कुछ सपने जैसा लग रहा है। और फिर जो कुछ देखा उसे देखकर उसका दिमाग भक्क से उड़ गया। आ, आप आप नहीं, उफ, ये नहीं हो सकता। मुझे धोखा हो रहा है। शायद वाकई गलत फहमियाँ हैं। शायद मैं पगला गया हूँ। वो मिग मेरा करिश्मा था बेटे परमाणु, तुम्हें यहाँ तक लाने के लिए। गांधी जी आप आप यहाँ? नहीं बेटे नहीं, मैं साक्षात नहीं हूँ, ये मेरी रूह है। वो तड़पती रूह जो पहले अंग्रेज़ों से देश की आज़ादी के लिए तड़पती थी, आज इसलिए तड़पती है कि देश अंग्रेज़ों से तो आज़ाद हो गया, लेकिन अपने ही लोगों के हाथों गुलाम हो गया। पहले नेता देश के लिए लड़ते थे, अपनी जानें देते थे। आज नेता कुर्सी के लिए लड़ते हैं, कुर्सी के लिए जानें देते हैं। पहले देश सेवा की भावना होती थी, आज रुपया कमाने की भावना है। राजनीतिक पार्टियों की पार्टियों के रूप में माफिया गैंग पनप रहे हैं। हर तरफ भ्रष्टाचार है, पुलिस निकम्मी हो गई है। उसके लिए वही कानून है जो किसी नेता या धनवान ने कह दिया। आम आदमी एक रोटी कमाने के लिए धक्के खा रहा है।
पर जिन बड़े लोगों या नेताओं का फ़र्ज़ उन्हें रोटी मुहैया कराना है, उनके यहाँ पकवान भी बर्बाद होते हैं। पालतू कुत्तों को वहाँ मीट उबाल कर खिलाया जाता है। लेकिन एक मजदूर को उसकी पूरी मजदूरी की जगह ठोकरें मिलती हैं। परमाणु, तुम्हारे जैसे गुमराह सुपरमैन छोटे मोटे अपराधियों को पकड़कर सोचते हैं कि देश का भला कर रहे हैं। तुम्हारा ऐसा सोचना कितना बड़ा मज़ाक है। असली अपराधी तो समाज व देश प्रशासन कर रहे हैं, जिन्हें तुम तो क्या, कोई भी खत्म नहीं कर सकता। बताओ झींगा जैसे गुंडे का तुमने क्या बिगाड़ लिया? नेता भजवानी का तुम क्या बिगाड़ सकते हो? आ, आपको ये सब बातें कैसे मालूम है? जिसकी आत्मा रो रही हो उससे भला क्या छिपा होगा? दरअसल तुम भी उन्हीं लोगों को मार रहे हो परमाणु जो लोग मजबूर हैं और बेबस होकर रोटी के लिए जूझ रहे हैं। उनके पास काम नहीं है, वो बेरोजगार है तो क्या करेंगे? चोरी करेंगे, डाका डालेंगे, खून करेंगे या नहीं? अपने बच्चों को भूख से बिलखता वो कैसे देखें? दरअसल तुम भी उन बड़े गुंडों के आदमी हो परमाणु जिनका ईमान धर्म, पैसा और कुर्सी है। तुम भी गुंडे हो परमाणु। जाओ परमाणु, सोचो कि तुम गुंडे हो या नहीं। मैं फिर तुमसे मिलूँगा। मैं फिर मिलूँगा परमाणु। ठहरिए ठहरिए। परमाणु पुकारता रह गया। बादलों पर झपटा तो हाथ से बादल लगे। गांधी जी रुके नहीं थे। ये सब क्या था? उफ, मुझे अभी भी यकीन नहीं हो रहा कि मैं गांधी जी से बात कर रहा था, लेकिन मैंने की है। मैंने गांधी जी से बात की है। नहीं, ये गलत फहमी नहीं हो सकती। मैं सपना नहीं देख रहा था। मैंने फाइटर प्लेन देखा था। अब मैं चिड़ियों के उस झुंड को देख रहा हूँ। भोर होने वाली है। ये मेरा दिल्ली शहर है। ये मेरे शहर की सड़कें हैं। ये वो जगह है जहाँ मैंने रात को जुआरियों को पीटा था। ये मेरी जीप है। परमाणु बनने से पहले मैं इंस्पेक्टर विनय के रूप में जीप में था। मैं हवलदार मुंशी राम को यहाँ तैनात करके गया था। परमाणु इंस्पेक्टर विनय बन गया। मैं जानता हूँ कि मैं इंस्पेक्टर विनय हूँ। आप आ गए साहब? मुंशी राम ने मुझे सैल्यूट किया, यानी ये तय हो गया कि मैंने जो कुछ देखा है जागृत अवस्था में देखा है। It was not a dream, this is the fact, original fact. Inspector Vinay की खोपड़ी बुरी तरह से दर्द करने लगी। क्या बात है साहब, आपकी तबीयत ठीक नहीं लगती? आ, हाँ हाँ, मुझे घर छोड़ दो, अजीब सा लग रहा है, बेचैनी सी हो रही है। सर आप कहें तो डॉक्टर को बुला दूँ? नहीं, उसकी ज़रूरत नहीं, ये टैबलेट रिलीफ पहुंचाएगी। उफ, तुम भी गुंडे हो परमाणु। जाओ परमाणु, सोचो सोचो कि तुम गुंडे हो या नहीं। ओ गॉड, मैं रिलीफ चाहता हूँ, मैं रिलीफ चाहता हूँ। विनय विचारों की आंधी से निकलने की ज़बरदस्त चेष्टा कर रहा था। इंस्पेक्टर विनय की नींद सुबह ग्यारह बजे उस शोर से उठी। जीतेगा भाई जीतेगा, नेता हमारा जीतेगा। ओ ये शोर कैसा? इंस्पेक्टर विनय ने खिड़की में से झांका। ये तो भजवानी है। जीतेगा भाई जीतेगा, नेता हमारा जीतेगा।
कुछ ही दिनों में चुनाव होने वाले हैं। भजवानी भी इलेक्शन में खड़ा हो रहा है। इलेक्शन में खड़ा होने से पूर्व नॉमिनेशन का पर्चा भरना होता है। भजवानी अपने समर्थकों के साथ पर्चा भरने की कार्रवाई पूरी करने चुनाव आयोग के दफ्तर जा रहा है। कल को ये मंत्री बन जाएगा और मैं इसके आदेश पर दुम हिलाने वाला कुत्ता। झींगा जैसे गुंडे मुझे थाने में आकर कानून पर बने चुटकुले सुनाया करेंगे और मैं हंस भी नहीं पाऊँगा, क्योंकि मेरी वर्दी की मजबूरी मेरे होठ सिल देगी। उफ, ये कैसी बेबसी है, कैसी है ये राजनीति, क्या कानून की भी बाप हो गई है ये? उफ, मैं कहीं पागल ना हो जाऊँ। Relax inspector Vinay, relax, keep your mind cool cool cool. अपने ही विचारों के झंझावत में उलझा इंस्पेक्टर विनय अपने दिमाग को नियंत्रित करने की ज़बरदस्त चेष्टा कर रहा था। उसी पर प्रबोध का स्वर गूंज उठा, परमाणु उड़ो। ओह, ज़रूर कहीं कुछ गड़बड़ है। गड़बड़ दूर करना ही परमाणु का काम था। आगे बढ़ो, साउथ एक्स की तरफ। ये तो झींगा है। मुंबईया फिल्मों की तर्ज पर बदमाशों ने यहाँ भी खुलेआम अपनी हफ्ता वसूली की दुकानें चलानी शुरू कर दी। यहाँ ये काम नहीं होने दूंगा। अरे तुझे अंदर कर दिया था, बोल तू बाहर क्यों आया? था और बाहर आते ही कमीनापन भी शुरू कर दिया। मुझे मारकर तू कानून हाथ में ले रहा है परमाणु। कानून हाथ में नहीं ले रहा, उसकी मदद कर रहा हूँ। और कानून की मदद करना हर नागरिक का कर्तव्य होता है। कानून तूने हाथ में लिया, इस डिब्बे के रूप में जिसे जिसमें तू यहाँ के दुकानदारों से हफ्ता वसूल कर रहा है। पुलिस वाले को अपने बाप और भाई के अलावा सब चोर दिखते हैं। परमाणु ज़रा डिब्बे पर पढ़ कि क्या लिखा है तो तेरी आंखें खुल जाएंगी। तेरी करतूतों के अलावा क्या लिखा होगा? उड़ीसा के तूफान पीड़ितों के लिए खुलकर मदद दें। दिखाओ परमाणु को कि हम हफ्ता इकट्ठा कर रहे थे या वहाँ उड़ीसा में भूख से तड़पते मरते लोगों के लिए रोटी, कपड़ा और मकान के लिए चंदा। पूछ ले परमाणु, पूछ ले किसी भी दुकानदार से। अगर एक भी कह दे कि हमने उससे ज़बरदस्ती वसूली की है तो लानत है हमारे मुंह पर। इनकी डर से सुती हुई शक्लें ही बता रही है कि एक भी हाँ नहीं करेगा। ये काम पाप या अपराध नहीं है। हमने तो कारगिल की लड़ाई में शहीद सैनिकों के लिए भी करोड़ों रुपए इकट्ठे किया था। परमाणु की जुबान को जैसे लकवा मार गया था। बोलता भी क्या वो? सचमुच इस वक्त जो झींगा कर रहा था वो जुर्म नहीं था। परमाणु, झींगा एक दुकानदार का गिरेबान पकड़कर उससे शायद ज़बरदस्ती वसूली कर रहा था, इसलिए मैंने तुम्हें इन्फॉर्म किया था। कोई बात नहीं प्रबोध, छल में अगर अकल को शामिल कर, कर लिया जाए तो उसकी शक्ल ईमानदारी में बदल जाती है। अनायासी चौंक पड़ा परमाणु। वो ये क्या, परी? परी बादलों में चली गई? कहीं ये संकेत मुझे गांधी जी ने तो नहीं दिया? आओ आओ परमाणु, मैं जानता था कि परी को देखने के बाद तुम समझ जाओगे कि मैं तुम्हें बुला रहा हूँ। आज मैंने तुम्हें कुछ और महान हस्तियों से मिलवाने के लिए बुलाया परमाणु।
नेताजी के होठों से भाव विह्वल सा स्वर निकला, आज नेताजी मत कहो मुझे। सॉरी, पहचाना इन्हें? ये ये तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस है। परमाणु के शरीर में आश्चर्य की झुरझुरी दौड़ गई। नेताजी के होठों से भाव विह्वल सा स्वर निकला, आज नेताजी मत कहो मुझे, सिर्फ़ सुभाष चंद्र बोस कहो, क्योंकि शर्म महसूस होती है मुझे अपने नेताजी कहे जाने पर। क्योंकि नेता का मतलब होता है नेतृत्व, और नेतृत्व का मतलब होता है कर्तव्य, यानी ज़िम्मेदारी। आज कौन सा नेता है जो अपने सही नेता होने के कर्तव्य को निभा रहा है? एक, सिर्फ़ एक नाम मुझे बताओ परमाणु। मैं जानता हूँ कि तुम वो नाम मुझे नहीं बता पाओगे, क्योंकि आज देशभक्ति के अर्थ बदल गए हैं। आज देशभक्ति का अर्थ दो ही शब्दों में सिमट गया है, अपना ऐश्वर्य और अपना आराम। मैंने नारा दिया था कि तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा, पर नहीं, ऐसे आज़ाद भारत की कल्पना नहीं की थी मैंने, कभी नहीं। उधर देखो परमाणु। पंडित जी, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। सोचा था गुलाब की तरह महकाऊँगा एकता और भाईचारे की खुशबू को। सोचा था अपनी सोने की इस चिड़िया को हमेशा सोने के दाने खिलाऊँगा, मुसीबतें खुद रख लूँगा, सबको मुस्कुराना सिखाऊँगा। सोचा था मेरे भारत का जीवन ऐसा खुशहाल हो कि लोग बार बार वहाँ जन्म लेने को तरसें, लेकिन सोने के दाने चुरा गए शासक। मेरी सोने की चिड़िया दोनों के अभाव में तड़प रही है, चोंच खुली है लेकिन खाली है। ये सोने की चिड़िया, तेरा यह हश्र तो ना सोचा था कभी। परमाणु, तुम सोच रहे होगे कि हम तुम्हें ये सब बातें क्यों बता रहे हैं। वो इसलिए परमाणु, क्योंकि हम चाहते हैं कि देश को कम से कम एक तो ईमानदार शासक मिले जिसमें मानवता का जज्बा हो, जिसे अपराध से नफरत हो। हाँ परमाणु, एक ऐसा नेता जो लोगों को सुख की रोटी नसीब करा सके। जनता के पेट पर बारूद बांधकर देश ने परमाणु बम बना दिया, उसमें आम आदमी का कोई भला नहीं हुआ। उसे रोटी चाहिए क्योंकि वो भूखा है, भूख से लड़ रहा है। परमाणु बम बनाने की कोई ज़रूरत, कोई दुश्मन सीमा में घुसेगा तो हर भारतवासी कफन ओढ़कर उससे टकरा जाएगा। भूख से लड़ रहे हैं तो क्या उनसे नहीं लड़ सकते? परमाणु, तुम सच्चे देशभक्त हो, तुम क्यों नहीं संभालते ये कमान अपने हाथों में? म, मैं? हाँ परमाणु, तुम अपनी शक्ति को पहचानो। तुम राम भक्त हनुमान की तरह हो, जिन्हें अपनी शक्ति याद दिलानी पड़ती है, पड़ती थी। हम तुम्हें याद दिला रहे हैं। देखो अपना विराट रूप, तुम और तुम्हारी शक्तियाँ क्या है जानो, अपने आप को पहचानो। एक गुंडे की तरह छोटे मोटे गुंडों से लड़ना तुम्हारा लक्ष्य नहीं, तुम्हारा लक्ष्य भी तुम्हारे इस रूप की तरह विराट है। प्रण करो परमाणु कि तुम अपने इस लक्ष्य को पूरा करोगे, तुम्हें करना ही होगा। ओ गॉड, ये सब क्या है? नहीं, मैं ये नहीं कर सकता।
देश के करोड़ों लोगों का भविष्य तुम्हारे हाथ में है परमाणु। उसे बिगड़ जाने दो या बना दो। नहीं ठहरिए, मैं अकेला कैसे ये सब करूँगा? कौन मेरा साथ देगा? मैं, मेरी, सुनिए सुनिए। सब चले गए। उफ, फिर शुरू हो गया दर्द। ये दर्द मेरे लिए असहनीय है, क्योंकि आज परमाणु अपने व्यक्तित्व से टकरा रहा है। हे भगवान, ये सब क्या हो रहा है? कैसे पल हैं मेरी ज़िंदगी के जहाँ हर पल कन्फ्यूज़न है, सिर्फ़ कन्फ्यूज़न न सच का पता चल रहा है, न झूठ का। और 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 ये क्या? ये तो भजवानी ही है। ये कैसी गंध बिखरी है फिजा में? बियर की गंध? परमाणु नीचे उतरा। ये आप क्या कर रहे हैं भजवानी साहब? अरे आओ परमाणु, देखो, लोग स्विमिंग पूल में पानी से नहाते हैं, लेकिन हमने इसे बियर से भरवाया है। आओ, तुम भी बियर बात का मज़ा लो। आ जाओ परमाणु, आ जाओ। ज़िंदगी का ऐसा आनंद तुम्हें फिर कभी नहीं मिलेगा। बियर बात? यही लोग हैं जो आम लोगों को पीने का पानी भी मुहैया नहीं करा पाते, लेकिन खुद बियर का आनंद लूट रहे हैं। इंसानियत ओढ़े हैवानियत का इससे ज़्यादा बेबस रूप दूसरा नहीं हो सकता। हृदय चित्कार भरोटा परमाणु की आँखें रो पड़ी। आक्रोश का वो बाँध फट पड़ा जिसे बड़ी मुश्किल से संभाले था वो। बंद करो बंद करो ये तमाशा। प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। मेरी आँखें इंसानियत की इस बढ़ती का बोझ नहीं उठा सकती। मैं ये दृश्य नहीं देख सकता। शायद परमाणु पागल हो गया है। कुत्ता पागल हो जाए तो उसे मार देना चाहिए भजवानी साहब। हा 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 कुत्ता पागल हो जाए तो उसे मारने की ज़रूरत नहीं पड़ती। वो तो खुद ही कुछ ही दिनों में मर जाता है। छपा शीना, दरवाज़ा खोलो शीना। तुम्हारी आवाज़ से ही तो मैं पहचान गई थी परमाणु। यकीन नहीं होता कि आज इतने दिनों बाद तुम यहाँ मुझसे मिलने आए हो। मुझे तुम्हारी मदद चाहिए थी। परमाणु तो खुद दूसरों की मदद करता है। आज उलझ गया परमाणु। आज वो अपनी मदद नहीं कर सकता। पर हुआ क्या? अभी हुआ नहीं शीना, होना है। मुझे तुम्हारी ममता पाठक की, शिप्रा की, तुम सबकी, शहर के लोगों की, पूरे देश की मदद चाहिए। तुम्हारी मदद के लिए तो बच्चा बच्चा आगे आएगा। पर तुम करना क्या चाहते हो? मैं चुनाव लड़ना चाहता हूँ। हाँ शीना, मैं चुनाव लड़ूँगा। कल नॉमिनेशन का पर्चा भरूँगा और मेरा फैसला अटल है, उसे कोई नहीं बदल सकता। अटल फैसला ज़रूर किसी मुकाम तक पहुँचता है। वोट फॉर Parmanu Parmanu को वोट दो। चुनाव चिन्ह चाबुक, जो देश के गद्दारों की खाल खींचेगी, चाबुक पर मुहर लगाएँ। देश को कब से इस पल की प्रतीक्षा थी? शायद इस देश का भाग्य बदलने वाला है। परमाणु जैसे लोगों से ईमानदार सरकार की गारंटी की जा सकती है।
शीना, ममता व शिप्रा पर प्रचार की ज़िम्मेदारी थी। वोट फॉर Parmanu Parmanu को वोट दो, परमाणु हमारा सपना है, वैसे भी तो अपना है। परमाणु के लिए बच्चा बच्चा आगे आ गया था। मुहर लगेगी चाबुक पर, परमाणु लाओ, गुंडे भगाओ। मैं जीतूँगा तो मेरे हाथों को और ज़्यादा ताकत मिलेगी। मैं ज़्यादा ज़ोरदार ढंग से उन गुंडों से बचा बचा पाऊँगा आपको। था राजनीति में फैलती इस गंदगी को तो साफ़ करना है मुझे। तड़ाक। इनके हाथों से वही ताकत तो छीननी है मुझे, जिसका नाम है राजनीति। उफ, आ! राजनीति तो पूरी शतरंज की तरह जहाँ चालों की कोई कमी नहीं। परमाणु ने अपनी सभा में गुंडे बुलाए, खुद ही बुलाए थे, ताकि अपने आप आपको मतदाताओं की निगाहों में भी बड़ा हीरो बना सके। ये मेरे नहीं, उन गुंडों के बयान है जिन्होंने घायल होने के बाद अपनी गलती महसूस की है। हाँ, हमें परमाणु ने हायर किया था। और ये देखो, ये निर्दोष परमाणु की सभा में मारे गए हैं। इनका खून परमाणु के सिर होगा। स्पेशल बुलेटिन चीख पड़ा। Crime coverage. परमाणु ने गुंडे खुद बुलाए। भजवानी का बयान पकड़े गए गुंडों द्वारा स्वीकारोक्ति स्वीकारोक्ति। नहीं, ये झूठ है। ये तो तुम्हें राजनीति की तरफ़ कदम बढ़ाते ही समझ जाना चाहिए था परमाणु कि ऐसे न जाने कितने झूठों से तुम्हारा सामना होगा। बड़ी समस्या ये नहीं है, बड़ी समस्या ये है। क्यों, क्या हुआ? लो खुद पढ़ लो। राज न्यूज़। भजवानी की अपील पर परमाणु पर प्रतिबंध, परमाणु को देखते ही गिरफ्तारी करने के आदेश। ये सारी चालें भजवानी की है। वो नहीं चाहता कि मैं उसके मुकाबले इलेक्शन में खड़ा हूँ, क्योंकि उसे मालूम है कि मेरे सामने उसकी औकात एक चींटी से ज़्यादा नहीं है। तो फिर परमाणु तुम भी उसे ईंट का जवाब पत्थर से दो। वे गुंडे अभी हॉस्पिटल में ही हैं जिन्होंने तुम्हारे खिलाफ बयान दिया है। मुझे पूरी उम्मीद है कि परमाणु को देखते हुए उन गुंडों के तिरपन हिल जाएँगे। परमाणु परमाणु परमाणु। वार्ड की कुंडी अंदर से बंद करके परमाणु उन गुंडों के पास पहुँचा। किस किसने बयान दिया था तुम लोग मेरे आदमी हो? आ, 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 मैंने नहीं परमाणु, मैंने नहीं। <clears throat> आ, तुम बताओ, वरना तुम लोग यहाँ से तो निकल जाओगे मगर पुलिस के टॉर्चर रूम से कभी बाहर नहीं आ पाओगे, क्योंकि इसके बाद तुमसे पूछताछ वहीं होगी और ये पूछताछ करेगा इंस्पेक्टर विनय। बोलो, किसके आदेश पर तुमने मेरा नाम लिया? भजवानी साहब के परमाणु। तुम सबका यह बयान अगर सुबह के अखबारों में नहीं छपा तो कल सूर्यास्त से पहले अपने लिए शमशान में लकड़ियाँ बुक करवा लेना। दरवाज़ा खोलो। अंदर क्या हो रहा था? वो Parmanu Parmanu. ओह, परमाणु यहाँ आया था, पर उसे पकड़ने के लिए तो मिग ट्वेंटी वन की ज़रूरत पड़ेगी। परमाणु मेरे पास पहुंचो फौरन। ओह प्रबोट, मैं पहुंचता हूँ प्रबोट। प्रबोट ने अचानक क्यों बुलाया होगा? परमाणु अंदर पहुंचा, लेकिन इतना घना कोहरा, अरे ये क्या, कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं हो गई? प्रबोट प्रबोट कहाँ हो तुम? आओ परमाणु, मुझे खुशी हुई कि तुमने मेरा कहा मान लिया। अरे गांधी जी आप यहाँ भी? पर आपकी आवाज़ बदली हुई है। हाँ बेटे, बादलों में रहता हूँ ना तो ज़रा ठंड लग गई है। क्या मतलब?
परमाणु, मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद ना थी। प्रबोट, आप और गांधी जी कहाँ गए? परमाणु, तुम्हारे दिमाग पर छाई यही धुंध हटाने के लिए मैंने तुम्हें यहाँ बुलाया है। सिर्फ़ गांधी जी नहीं, तुम जिसे चाहो मैं उसे तुम्हारे सामने लाकर खड़ा कर सकता हूँ। परमाणु, ये देखो, ये सिल्वर आयोडाइड की गोलियाँ हैं जिन्हें अगर कोहरे या बादलों में छोड़ दिया जाए तो बादलों में घना और बादल और घना और बड़ा हो जाता है। कृत्रिम वर्षा करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। उसी वक्त कहीं पर प्रिंसिपल ऑफ़ क्राइम कॉलेज के मुँह से ठहाके उबल रहे थे। हा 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 हा। देखो देखो मेरे आदमियों ने पत्रकारों की टोली में घुसकर नेता परमाणु की वीडियो फ़िल्में बनाई हैं। इससे पहले मैंने इसे परमाणु देव बनाकर फंसा दिया था और अब फंस गया, फिर फंस गया परमाणु मेरे फेंके जाल में। <laughs> उसे खबर भी नहीं हुई कि जिन बादलों में उसने गांधी जी, सुभाष चंद्र बोस और पंडित जी को देखा है, वो मैंने कृत्रिम रूप से तैयार किए थे, ताकि उन बादलों के झुंड में बादलों की ही शक्ल का मेरा उड़ाया एक बैलून जिसे मैंने जैपलिन शिप नाम दिया है, छुप जाए। सब कमाल वही जैपलिन शिप कर रहा था, जो वहाँ से कंप्यूटर द्वारा कंट्रोल होलोग्राफी इमेज प्रोजेक्ट कर रहा था। मानसून के मौसम में नब्बे प्रतिशत आर्द्रता यानी नमी रहती है। बादल उस वक्त जल कणों से परिपूर्ण होता है। इन जल कणों को फ़िल्म के पर्दे की तरह प्रयोग करके इन पर होलोग्राफी प्रोजेक्टरों से किसी की भी चलती फिरती इमेज प्रोजेक्ट की जा सकती है, जो ऐसी ही लगेगी जैसे कोई वास्तव में बादलों में खड़ा है। बादलों में इंद्रधनुष भी इसी सिद्धांत से बनता है। सूर्य की सतरंगी किरणें नमी युक्त बादलों या वायु में मौजूद जल कणों से टकराकर इंद्रधनुष बनाती हैं। जिन पात्रों को प्रेषित किया जा रहा था, उनकी आवाज़ के लिए वॉइस थ्रो टेक्निक यानी आवाज़ फेंकने की कला प्रयोग की जाती है। जैसे पपेट या कठपुतली शो में कठपुतली नचाने वाले खुद बोलते पर ऐसा लगता है जैसे कठपुतली बोल रही है। परमाणु मेरे फैलाए गांधी जी, सुभाष चंद्र बोस और पंडित जी के धोखे में आ गया। वो बेवकूफ़ समझता रहा कि वो उनसे बात कर रहा है, जबकि उसकी सारी बातों के जवाब यहाँ से मैं खुद दे रहा था। इस माइक द्वारा जिसका संबंध जैपलिन शिप के वॉइस थ्रो वॉइस थ्रो उपकरण से है। <laughs> और अब देखो, मेरे फैलाए जाल में परमाणु फंसकर परमाणु राजनीति के मंच पर पहुँच गया। राजनीति तो अच्छे अच्छे धुरंधरों का तेल निकाल देती है। परमाणु क्या चीज़ था? <laughs> परमाणु पर प्रतिबंध लग गया, यही तो मैं चाहता था। हमारे महान नेता परमाणु को राजनीति पर टिकने नहीं देंगे, और Parmanu Parmanu से भी जाएगा, यानी परमाणु का खतरा हमेशा हमेशा के लिए खत्म। आज जश्न होगा, जश्न। परमाणु के सामने जाए बिना हमने उसे ऐसी चोट दी है जिसे वो कभी भूल नहीं पाएगा। होश उड़ गए थे परमाणु के भी। ओ गॉड! और मैं समझता रहा कि मैं गांधी जी, नेताजी और पंडित जी से बातें कर रहा हूँ। इतना बड़ा धोखा, जिसमें मैं कितनी आसानी से फंस गया। पर हालात ही ऐसे थे प्रबोट, हालात ही ऐसे थे कि मेरी जगह कोई भी फंस जाता।
वो धोखेबाज जो भी है, एक न एक दिन उसका पता तो मुझे चल ही जाएगा। लेकिन प्रबोट, मौजूद हालात में क्या किया जाए? क्योंकि भले ही जो गांधी जी, नेताजी, पंडित जी से मैंने सुना वो धोखा था, लेकिन थी तो कठोर सच्चाई। हमारे देश की राजनीति की स्थिति तो सचमुच खराब ही है। कुछ लोग सचमुच खराब है परमाणु, और उन्होंने ही राजनीति को बदरंग किया हुआ है। लेकिन अगर तुम खुद भी प्रधानमंत्री बन जाते हो तो शायद इस व्यवस्था को ठीक नहीं कर पाओगे, क्योंकि इतने विशाल देश में जगह जगह पर जाकर सारे काम या मसले तुम खुद हल नहीं कर सकते। जिस तरह हाथ को काम करने के लिए उंगलियों की ज़रूरत पड़ती है, ठीक उसी तरह प्रधानमंत्री को भी हर प्रदेश के लिए सैकड़ों नेताओं की ज़रूरत है। अगर उनमें से कुछ करप्ट हैं, भ्रष्ट है, गुंडे हैं, तो यह हमारी बदनसीबी है परमाणु, सिर्फ बदनसीबी। तुम नेता बन गए तो ये बदनसीबी और भी बढ़ जाएगी, क्योंकि फिर वे छोटे मोटे गुंडे भी नागरिकों पर कहर डालना शुरू कर देंगे, जो तुम्हारे डर से दुबके रहते हैं। इन्हें कौन बचाएगा? इन्हें परमाणु बचाएगा प्रबोट, इन्हें बचाएगा परमाणु। अरे मेरा चाकू, परमाणु चाकू से दादागिरी दिखा रहा था, अब दिखा अपनी मर्दानगी। बदमाशों को निहत्थे करके लोगों का ऐसा ही हौसला देना है मुझे। मैं भटक गया था पर अब संभल गया हूँ। मैं राजनीति से अपना नाम इसी वक्त वापस लेता हूँ, वो मेरा क्षेत्र नहीं। मैं जिस क्षेत्र में हूँ मुझे उसी का विस्तार करना है। देखना है कि परमाणु के रहते कोई गुंडों से चोट ना खाने पाए। प्रिंसिपल को एक बार फिर मुंह की खानी पड़ी। परमाणु संभल गया और उसकी योजना फेल हो गई। गुंडों ने भजवानी के खिलाफ बयान दे दिया और परमाणु पर लगा प्रतिबंध हटा दिया गया। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं Parmanu Series के अगले कॉमिक विशेषांक ज़ोरो में। तब तक के लिए धन्यवाद।